सब कुछ तेल पर निर्भर है एक ऐसे दिन की कलपना करी जब दुनिया उल्टी हो जाएगी जब मानव जाती भविष्य के पागलपन में गिर जाएगा अकाल, युद्ध और पैसे के मारा मारी के वज़े से जिन्दगी नर्ख हो चुकी होगी यह वह दिन है जब दुनिया की सब से कीमती संसाधन खत्म हो चुकी होगी तेल इस दुनिया में रक्त की तरह प्रवाहित होती है जिसके बिना हम अपने लोगप्री जगा के लिए उडान नहीं भर सकते अपनी गाड़ी में घर से आफिस नहीं जा सकते शायद इस वीडियो को यूट्यूब पर भी नहीं देख सकते तो क्या होगा अगर तेल रूपी डीजल और पेट्रोल इस दुनिया से खत्म हो जाएं नमस्कार दोस्तों अगर के पांचवे एपिसोड में मैं मुक्तेश आपका स्वागत करता हूँ हम अपने जीवन में बहुत से चीजों को उर्जा प्रदान करने के लिए तेल पर निर्भर हैं ताजा IEA ओल मार्केट रिपोर्ट की मुदापिक इस वर्ष 34 बिलियन बैरल तेल की मांग रहने वाली है अगर इसी गती से हम चलते रहे तो आखिर कब तक प्रिथवे पे मौजूद तेल हमारी जरूरतों को पूरा कर सकती है हम ओल के बनने की प्रक्रिया को समझ लेते हैं एक प्रमुक सिध्धान्त के मुताबिक मृत जैविक पदार्थ समुद्र की गहराईयों में, नदियों में और दलदल में एक अठे होते हैं गुजरते वक्त के साथ इनके उपर मलवा एक अत्रित हो जाता है करोडों सालों तक ऐसा होने से यह मलवे भारी हो जाते हैं जिसके चलते वहां का प्रेशर और तापमान बढ़ जाता है इसकी वजह से वो जैविक पदार्थ गाढ़े घने रंग के पदार्थ में तबदिल हो जाते हैं जिसे केरोजन कहा जाता है इन में से कुछ केरोजन्स धीरे-धीरे ओईल और प्राकृतिक गैस में तबदिल हो जाते हैं जिसे जिवाश में इंधन कहा जाता है वैज्ञानिकों के अनुसार इस प्रक्रिया में कम से कम 10 लाख साल लगते हैं इंस्टिट्यूट ओफ मिकैनिकल इंजिनियर्स के मुताबिक अभी प्रित्वी में 1.3 ट्रिलियन बैरल साबित हो चुके तेल की रिजर्व बचे हुए हैं आज के दर से ही अगर तेल की खपत होती रही तो इतना तेल 40 साल चल सकता है ऐसे आकड़ों ने सरकार और ओयल कमपनी को मजबूर कर दिया है कि वो ओयल की खोज समुदर की कहराईयों जैसे काफी मुश्किल जगहों पर करें हाला कि यह बेहत खर्चीली प्रक्रिया है इंजिनियर्स के सामने मुख्य चुनोती इतने गहरे समुदर से ओयल और गैस निकालना होता है आज की टेकनलोजी के अनुसार इन जगहों से गैस निकालने में जो एनरजी लगती है वो निकलने वाले गैस से काफी ज्यादा होती है जिसके वज़र से कुल मिलाकर एनरजी का नुकसान होता है देखा जाये तो ओयल तो उपलब्ध है पर उसे निकालना काफी मुश्किल है कुछ वैज्यानिकों का मानना है कि हम अभी से ही अपने सरवाधिक तेल उत्पादन छमता को पार कर चुके हैं इससे ये बात तो साफ है कि ओयल ढुणना काफी मुश्किल है जिसे कि हम बढ़ते हुए पेट्रोल और डीजल की दामों से समझ सकते हैं दाम का बढ़ना ही हम उपबोकताओं को कम खपत करने और खोच करताओं को नए विकल्प ढुणने के लिए प्रोचसाहित करता है जब एक दमदार वैकल्पिक संसाधन डीजल और पेट्रोल के बदले उपलब्ध होगा तब सर्व सम्मती से इनका इस्तमाल खत्म हो जाने की सर्वाधिक संभावना है पर अगर हम वैकल्पिक संसाधन खोजने में नहीं सफल होते तो क्या परेडाम होगा वैश्विक अर्थ व्यवस्था तूरंत ही विनाश के धेर में गिर जाएगी जिस प्रकार की जीवनशली हम जानते हैं वह खत्म हो जाएगी रोज मर्रा के जिन्दगी में काम आने वाले सारी चीजों का उत्पादन बंध हो जाएगा वस्तुतह सभी परवहन बंध हो जाएगे और ऐसे ही सारे विनिर्मार उत्योग भी बंध हो जाएगे पर जैसा के हम पहले चरचा कर चुके हैं लोग ओईल के वैकलपिक साधन की खोज में लगे हुए हैं और इस बात को हमें स्विकार लेना चाहिए कि एक मात्र वैकलपिक साधन से हम उसकी कमी पूरी नहीं कर सकते हमें विभिन संसाधनों का खोज लगातार करना होगा आपको यह एपिसोड कैसा लगा? कमेंट करके जरूर बताएं ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने मित्रों और घर वालों के साथ शेयर जरूर करें धन्यवाद